नमस्कार स्वागत है आपका आज हम बाचित करते हैं कि बिश्व ग्यान की धर्ती नालंदा जहां आज हम हिलिसा सहर के मईगाउं में हैं और बिप्यसी का रिजल्ट निकला है जहां अपने अस्तर से बच्चों ने मेनत किया था उसका परिच्छा फल निकला है वैसे ही आज एक वैसे माता पिता और ऐसे हुनहार लाल से हम बाचित करेंगे जो कि मैं धर्ती के रहने वाले हैं और सियो के पश्ट पर उन्हें मिला है और 425 रैंक लाए हैं आज उन्हीं से बाचित करेंगे लवकुष कुमार जी हैं सबसे पहले आप बताईए कि अपने इस सफलता का अब्यासा ममी पापा भीया और कुछ मित्र हैं जैसे कि गोलू हमारी भावी हुए इन सबी को मैं सफलता का रियल्ट आने के बाद क्या लोग का महौल है खुशी का तो महौल ही है ही है और खास करके ऐसे जो स्टूडेंट जो इस छेत्र में आना चाहते हैं उनके लिए भी एक प्रिरणा का काम कर रहा है कि इनर्जी उनको मिल रहा है कि हम भी अगर इस छेत्र में अगर एफ़र्ट लगाते हैं तो मुझे भी सकरात्मक परिणाम मिल सकते हैं आपको कैसा लगा कि हम क्यों परिच्छा दे कैसे दे और क्या करना चाहिए क्या मन में विचारा आया था आपका नहीं एक्शली जो मैंने ग्रेजुएशन जो किया था वो बीटेक से किया था कंप्यूटर साइंस इंजिनेरिंग में लेकिन चुकि उस छेत्र में मुझे उतना इंट्रेस्ट नहीं था शूरू से ही एक जो आपको तो भी पता है बिहार में एक महाली होता है कमीशन का नहीं हो पाया तो फिर भी मैं प्रियास जारी रहा निरंतर प्रियास करता रहा कुछ मित्र थे जो काफी ज्यादा सपोर्टीव थे इंटर्व्यू के लिए प्रिप्रेशन के दरने काफी मदद किया जैसे हमारे भाईया हुए गोलु हुआ जहां तक बता जाता कि आप किस किसान लाइन से आते हैं क्योंकि आपको पिता जी किसान लेवल में है और फिर भी इस तरह के बहतर परियास रहा और आपका रियाल टाइस सामने है जी बिलकुल संगर्स तो सुरू से ही देखे थे क्योंकि फाइनसली कंडिशन उतना बहतर नहीं था लेकिन अगर किसे गाउं में क्या महौल है अच्छा ही है सब लोग पॉज़ें कि आखिरकार रियल्ट आने के बाद गाउं में क्या महौल है गाउं में महौल बहुत अच्छा है परिवार आपको क्या देख रहे हैं लोग बहुत अच्छी चरह से देख हैं आप खुस हैं कि जो रियल्ट उन इनका रियल्ट आने के बाद क्या महौल है गौह में और आप कितनी प्रशंता गौह में तो काफी सुखत महौल है और यह पहले बच्चे हैं मतलब हमारे गौह से इतनी बड़े गौह से जो कि जिन्होंने कमीशन पास किया इसके बाद काफी बच्चों को प्रेरना मिलेगी कि कि वो कमीशन में ट्राइ करें इन्होंने मतलब मैं जहां तक इने जानता हूं इन्होंने स्टार्टिंग से हिम्मत नहीं छोड़ा और जितना मेनत होता पिछली बार जब इनका इंट्रिव्य में कम मांक्स आया था मैं बोल सकता हूं मतलब पूरे विश्वास के साथ बोल स आप बजन है कि कभी भी जो वह किशीकी मदद कर सकते हैं लिए और उन्होंने जितनी दीन रात इफट किया जब से लॉक्ड़ा था तब से मुझे याद है कि इन्होंने एक दिन भी ऐसा नहीं चोड़ा था कि इन्होंने इंटर्वु के ले प्रिपेर नहीं किया और जहां लबकुस का पोस्ट का घर्व प्राप्त किय जो अप बहुत पुरीवार में हर्स हो रहा है जो बहुत पुराने जवाने से कोई ऐसा नहीं कि एक लोटाइए मुझे तो बहुत में जो पार रही है कि इन्हों उन्हें जो अपने मान में जो करियार के इचा किया था कि हमको सिविल सेट्विस में जाना है तो उन्होंने ये करके दिखा दिया और इसको इसके लिए इनको हम लोग के परिवार के तरफ से और मलता पिता की तरफ से बहुत